नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका धनु राशि वालों। आने वाले 7 साल यानी 2024 से 2030 तक आपके लिए कैसा रहेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार जो धनु राशि है देवगुरु बृहस्पति की राशि है। ज्योतिष में गुरु ग्रह को ज्ञान का कारक, शिक्षा का कारक, संतान का कारक, बड़े भाई का कारक और धार्मिक कार्य के कारक, धन, दान, पुण्य और वृद्धि का कारक माना गया है। लड़कियों के लिए विवाह का कारक भी गुरु होते हैं। देवगुरु बृहस्पति करीब 13 महीने में एक राशि से दूसरी राशि में जाते हैं। जो देव गुरु बृहस्पति हैं उनका लिए तो 13 महीना है, लेकिन जो शनिदेव हैं 30 महीने यानी 2.5 साल में एक राशि से दूसरी राशि में जाते हैं, यानी राशि परिवर्तन करते हैं। और अभी जो राहु हैं वो 30 अक्टूबर को मीन राशि में आ रहे हैं। तो राहु करीब 18 महीने यानी 1.5 साल में राशि परिवर्तन करते हैं। तो देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में इस समय वर्तमान में, तो आने वाले जो 7 साल है आपके लाइफ में, खासकर आपका करियर, कारोबार, आर्थिक स्थिति, आपका स्वास्थ्य, वैवाहिक जीवन, लव लाइफ और विद्यार्थियों के लिए शिक्षा कैसा रहेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो शुरुआत करते हैं। देखिए, वैदिक ज्योतिष के अनुसार आपके ऊपर जो साढ़े साती थी वो समाप्त हो चुकी है। साल 2024 और 25 आपके लिए बहुत शुभ है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति देंगे आशीर्वाद, लेकिन मेहनत करना है, मेहनत से सफलता है। आपके धनु वालों के जीवन में कितना धन आएगा ये जिम्मेदारी शनिदेव के हाथों में है। और आपकी राशि के जो स्वामी है देवगुरु बृहस्पति, उनका भी आशीर्वाद बरसेगा आपके ऊपर जून 2024 तक। तो जून 2024 तक आकस्मिक रूप से धन प्राप्ति की प्रबल संभावना बनी हुई है। आपकी तरक्की भी होगी, आपका भाग्योदय होगा, होगा और शनिदेव भी आपको आपका साथ देते नजर आएंगे 24 में। 2025 जून 2025 से लेकर 26-27 आपके मन के स्थान पर शनिदेव का गोचर होगा। तो शनिदेव जिस स्थान पर बैठते हैं उस स्थान को रोशन करते हैं, लेकिन उनकी दृष्टि में विष है। तो आप जो भी काम करेंगे उसी में सफलता मिलेगी। हालांकि हल्की फुल्की चीज़ें परेशान करेगी, लेकिन सफलता ज़्यादा है। शनिदेव का आशीर्वाद बरसेगा। देवगुरु बृहस्पति 2025 में बहुत अच्छा फल देते नजर आएंगे, क्योंकि उनकी दृष्टि आपके राशि पर रहेगी, जिसके कारण मान सम्मान बढ़ेगा, आपका समाज में यश मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा। अगर आप विद्यार्थी हैं, अच्छे जगह एडमिशन लेना चाहते हैं वो होगा। अगर आप विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो भी आपके लिए बढ़िया है। अगर आपने कोई कंपटीशन वगैरह एग्जाम देना है तो 2025 में सरकारी नौकरी पक्की या फिर एक अच्छी जॉब मिलने की पूरी संभावना बन रही है। जो लोग नौकरी करते हैं पदोन्नति की योग बन रहे हैं। हालांकि आप विदेश भी जा सकते हैं। 2027 में देवगुरु बृहस्पति नवम भाव में आ जाएंगे, भाग्य का साथ मिलेगा। और चूंकि गुरु की दृष्टि में अमृत है तो उनकी दृष्टि धन बुद्धि कंपटीशन वाले घर पे है, तो खासकर धन बढ़ेगा। अगर आप नौकरी करते हैं, आप व्यापारी भाई हैं, खूब पैसा आएगा। बुद्धि से हर कार्य सफलता की तरफ ले जाएंगे, बुद्धि से हर कार्य सुलझते नजर आएंगे। जो विद्यार्थी हैं कंपटीशन वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए अच्छा है, क्योंकि प्रतियोगिता परीक्षा में पास भी होंगे और असीम कृपा से करियर में उन्नति करेंगे। 2028 में भी देवगुरु की कृपा बरसती आपको नजर आएगी। उन्नति की योग है, अपना मकान, भूमि, भवन, प्रॉपर्टी का सुख देते नजर आएंगे। जो लोग जॉब करते हैं पदोन्नति की योग है, मनचाही जगह ट्रांसफ़र भी आपका हो सकता है। लेकिन 2028, 2029 और 2030 शनिदेव नीच के हो जाएंगे, पंचम भाव में भ्रमण करेंगे, तो भ्रम की स्थिति देंगे शनिदेव। तो भ्रम से बचना होगा, दिमाग यूज़ करना होगा। संतान के द्वारा धन का नाश हो सकता है, यानी पंचम भाव जिस स्थान पर बैठते हैं यहाँ पर उस भाव को हालांकि रोशन करते हैं, लेकिन भ्रम की स्थिति से बचना है और बच्चों के ऊपर ध्यान बनाए रखें। हालांकि देवगुरु आपको खूब पैसा देंगे, लेकिन शनिदेव खर्चा करवाते दिखेंगे। प्रेम संबंधों के मामलों में ठीक रहेगा, पर थोड़ा सा ध्यान रखना है रिश्तों का। अगर हम बात करें 2024 की विस्तार से, तो शुरुआत करते हैं आप विद्यार्थियों से। अगर आप मेहनत करें तो इस साल को सामान्य से बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि परीक्षा के समय आपको पढ़ाई में हल्की फुल्की दिक्कत आएगी, लेकिन गायत्री मंत्र पढ़ना है और पढ़ाई करते रहना है। यकीन मानिए हर चुनौती को जोश उत्साह से आप चुनौतियों पर सफलता प्राप्त करेंगे और टीचर सीनियर का सपोर्ट भी मिलेगा। तो सफलता के लिए थोड़ा मेहनत तो करना होगा, क्योंकि आपके पास ज्ञान का तो भंडार है, लेकिन उस भंडार को अभी और भरना भी है और साथ ही उस पर अच्छे से चिंतन मनन करें।
अब हम जानें अगर आपके विवाह के बारे में 2024 में, तो वैवाहिक जीवन में स्थितियां उत्तम हैं। एक दूसरे की भावनाओं को समझने का प्रयास करें। किसी भी तरह का अगर गलतफहमी हो तो तुरंत बैठकर बातें कर दूर करें और जीवन साथी के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को भी समझें और उसको पूरा करें। हालांकि वैवाहिक जीवन उत्तम है, संतान से सुख मिलता भी दिखेगा और संतान भी पढ़ाई लिखाई में बेहतर तरक्की करेंगे। तो वैवाहिक जीवन उत्तम है और अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह होने की पूरी संभावना है। धन की बात करते हैं, थोड़े खर्चे बढ़ेंगे लेकिन इनकम भी बढ़ेगा। तो मेहनत से बड़ी सफलता इस साल आपको अन्य सालों से कहीं दोगुना फायदा होने के योग हैं। पर खर्चों पर भी कंट्रोल रखें। विभिन्न स्रोत से आर्थिक मदद मिलेगी। परिवार के सदस्य आर्थिक पक्ष को बेहतर करेंगे और व्यवसाय में विस्तार होगा, लेकिन आर्थिक फैसले लेते समय किसी भी तरह का परेशानी ना हो, ध्यान रखें। और इसमें शेयर मार्केट वगैरह से भी लाभ होगा। लॉटरी, जुआ, सट्टा से लाभ होगा। अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन खरीदने के योग बनेंगे। जो व्यापारी भाई हैं, आपके लिए भी जल्दबाजी में अगर फैसला नहीं लेंगे तो आप बड़ा लाभ कर सकते हैं। जो भी फैसला लें सोच समझ कर लें। धन कमाने का जो अवैध तरीका है उनसे बचना है और आर्थिक मामलों में पारदर्शिता बनाए रखें तो उत्तम रहेगा। करियर की बात करते हैं, जो भाई नौकरी करते हैं या जॉब के लिए प्रयासरत हैं उनको एक अच्छी जॉब की प्राप्ति होगी और करियर की रफ्तार भी तेज होगी। मेहनत का फल मिलेगा। नौकरी में पदोन्नति के योग हैं। शत्रु भी आपके खिलाफ साजिश रचेंगे तो हर जगह नज़रें बनाए रखें। हालांकि उनके जाल में ना ही फंसे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जो लोग सही नहीं है, ज़रूरी नहीं है दोबारा उनको चखा जाए, तो ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो रिश्ता और बेहतर होगा। बातचीत के जरिए अगर कोई टेंशन भी है तो वो सुलझ जाएगा। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, पूरी तरह से समर्पित रहे, रहेंगे। उनको कुछ खास तोहफा वगैरह भी देते हुए नजर आएंगे और प्यार के मामलों में आप खुशनसीब रहेंगे। संबंधों की बात करते हैं, कार्य क्षेत्र में व्यस्तता के कारण हो सकता है आप उतना समय अपनों को ना दे पाएँ। हालांकि परिवार में सुख समृद्धि, खुशियां बढ़ी रहेगी। जिम्मेदारियों को आप समझेंगे। अपनों के साथ रिश्ते बढ़िया है। घर परिवार में कोई शुभ मंगल कार्यक्रम होंगे। माता पिता के स्वास्थ्य में हल्की फुल्की परेशानी है, आप ध्यान बनाए रखें और इस समय पारिवारिक जीवन उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो मार्च और अप्रैल स्वास्थ्य के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा।
लेकिन ज्वाइंट पेन वगैरह की हल्की फुल्की समस्या हो सकती है, इसका ध्यान रखिएगा। अपने खान पान का ख्याल रखें, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बेहतर करें। यात्रा वगैरह थोड़ा थकाएगा और थोड़ा सा टेंशन भी आएगा, तो ऐसे में क्रोध पर कंट्रोल रखिए तो उत्तम रहेगा। पौष्टिक खाना खाइए और यात्रा वगैरह हालांकि ठीक है आपके लिए, लेकिन दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें तो ठीक है। सकारात्मकता भरा ये साल रहेगा। बेहतर भविष्य को पाना चाहते हैं तो आप बेहतर तरीके से चीज़ों को आपको अपनाना होगा। हालांकि ये साल आपके लिए बहुत शुभ है, इसका फ़ायदा भी आपको उठाना चाहिए। और वैवाहिक जीवन अच्छा तो है, साथ ही नौकरी मिलने की संभावना बढ़ी हुई है, इसलिए जो विद्यार्थी हैं खूब मेहनत करें, भाग्योदय होना तय है। और 2024 में धन तो दुगुना आएगा, इसलिए प्रयास अभी से तेज कर दें। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।